हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे YouTube channel ideal Dev classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए ब्रिज कोर्स लेके आए हैं जो कक्षा नौवीं का है और विषय क्या है आपका विषय गणित, और किस सत्र के लिए सत्र 2023-24। और यह आपकी विद्यार्थी कार्य पुस्तिका है। इस विद्यार्थी कार्य पुस्तिका में आज हम आपको पूर्णांक से संबंधित अधिगम परीक्षण बताएंगे। और इस विद्यार्थी कार्य पुस्तिका किसके द्वारा बनाया गया है? समग्र शिक्षा अभियान सेकेंडरी एजुकेशन लोक शिक्षण स्कूल शिक्षा विभाग मध्य प्रदेश द्वारा बनाया गया है। तो चलिए देखते हैं आज हम क्या करेंगे। अधिगम परीक्षण किसका, पूर्णांक से संबंधित जो प्रश्न थे, जितने भी हमने कार्यपत्रक किए उन कार्यपत्रों का अधिगम परीक्षण होता है और ये पूर्णांक से संबंधित अधिगम परीक्षण है। तो कैसे करना है, इसमें आपको पूरे प्रश्न यहाँ पे पूर्णांक से संबंधित आ जाएंगे, चाहे वो जोड़ने के हो, घटाने के, भाग के, और आपकी संख्या रेखा भी हो सकती है। तो इसका पहला प्रश्न क्या दिया है, सरल करो। सरल करो का प्रश्न नंबर एक देखेंगे क्या दिया है इसमें, ऋण तीन और ऋण पाँच। इसको हम सरल करेंगे तो क्या होगा, तो आपको हमने यहाँ पे चिन्ह कैसे हैं, समान चिन्ह है, समान चिन्ह है तो क्या हो जाएगा, ये जुड़ जाएगा। पहले नियम में बता चुके हैं कि यदि समान चिन्ह है तो वह क्या हो जाता है, जुड़ जाता है, लेकिन चिन्ह वही आता है। तो समान चिन्ह है, ऋण ऋण के चिन्ह है, इसलिए यहाँ पे ऋण ही आएगा। और तीन में पाँच जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। तो आपने क्या किए, ऋण तीन में ऋण पाँच जोड़े तो कितना आ गया आपका ये ऋण आठ। सेकंड नंबर क्वेश्चन देखिए, सेकंड नंबर क्वेश्चन में क्या कहा है, ऋण दो धन छः। अब यहाँ पे असमान चिन्ह है, असमान चिन्ह में क्या होता है, घटता है, समान चिन्ह में जुड़ता है, असमान चिन्ह में घटता है। तो अब ऋण दो और धन छः है तो ये घट जाएगा, छः में से दो घट जाएगा, लेकिन चिन्ह कौन सा आएगा आपको ये भी बताना है। तो जो बड़ी संख्या के सामने जो चिन्ह होता है वही चिन्ह आता है। तो छः में से दो घटा लीजिए, छः में से दो घटाए कितना बचा, चार बचा। यहाँ कितना बच गया आपका, चार बच गया। और चिन्ह कौन सा आएगा, धन का। तो क्या यहाँ पे हम धन का चिन्ह लगाएंगे क्या, आवश्यकता नहीं है। किसी भी संख्या के सामने उसका धन का चिन्ह नहीं लगाया जाता, और आप लगा भी देंगे ऐसा धन का चिन्ह तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अधिकतर आपके बुकों में देखना किसी भी संख्या के सामने कोई चिन्ह नहीं है तो वहाँ पे कौन सा चिन्ह लगा होता है, धन का चिन्ह लगा होता है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पे क्या है, धन चार और ऋण पाँच। धन चार में से ऋण पाँच को घटाना है। अब घटाने में भी आप कैसे करेंगे देखिए, यहाँ पे सबसे पहले कोष्टक को हल कर लीजिए, क्या दिया हुआ है, पहले कोष्टक हल करेंगे। तो धन चार लिख लीजिए यहाँ पे, ये धन चार लिखे। अब यहाँ ध्यान दीजिए, यहाँ पे ऋण का गुणा इस ऋण से करेंगे, ऋण का ऋण में गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये आपका धन हो जाएगा, और बचा क्या, पाँच। अब देखिए यहाँ पे चिन्ह कैसे हो गए, समान चिन्ह हो गए, तो ये क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा। चार में पाँच जोड़ेंगे कितना आ जाएगा आपका, यहाँ पे नौ आ जाएगा। तो इस प्रकार चार में से ऋण पाँच को घटाएंगे तो क्या बचेगा हमारे पास, क्या बचेगा? धन नौ। इस प्रकार से प्रश्न को हल किए। फिर ऋण सात में ऋण ग्यारह को जोड़ना है, तो उससे पहले हमें एक कोष्टक को हटाना पड़ेगा। तो हम पहले ऋण सात लिख दे रहे हैं आपका, यहाँ पे ये ऋण सात लिख दिए। अब देखिए यहाँ पे ये धन का ऋण में गुणा करेंगे तो क्या आ जाएगा? क्या आ जाएगा? ऋण आ जाएगा, तो ऋण ग्यारह। अब चिन्हों को देखिए, समान चिन्ह है, जुड़ेगा या घटेगा? जुड़ जाएगा। तो सात में ग्यारह जोड़ेंगे कितना आ जाएगा? अठारह। और चिन्ह कौन सा आएगा? ऋण सात में ऋण ग्यारह जोड़े तो कितना हो गया? ऋण अठारह हो जाएगा, चिन्ह ऋण का ही आएगा, तो यहाँ पे ऋण अठारह आ जाएगा आपका। इस प्रकार से ये आपका जो प्रश्न नंबर एक के जो चार प्रश्न दिए थे यहाँ पे आपके कंप्लीट होते हैं। आपको जहाँ तक है हमने जो प्रश्न समझाए समझ जरूर आए होंगे। और आपको ये भी बता दें कि आप यदि और वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल Ideal Dev Classes की प्लेलिस्ट में जाइए। प्लेलिस्ट में आपको जमा, घटा, भाग, गुणा, पूर्णांक, भिन्न सभी के यहाँ प्रश्न मिल जाएंगे, सभी के कार्यपत्रक आपको उपलब्ध हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो आपको हर समय नोटिफिकेशन प्राप्त होते रहेगा। चलिए आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या दिया है, हल कीजिए। ये भी हल वाला है क्वेश्चन नंबर टू में। इसका फर्स्ट प्रश्न दिया है ऋण टू गुणित ऋण थ्री, ऋण दो का गुणा किससे करना है? ऋण तीन में। तो हम गुणा में पहले चिन्हों का गुणा कर लेते हैं। ऋण का ऋण में गुणा की तो क्या हो गया? धन। और धन लगाया जाता है क्या? नहीं। और लगा भी दिए तो कोई प्रॉब्लम है क्या? नहीं। अब दो का तीन में गुणा कीजिए या तीन का दो में, दो का तीन बार पहाड़ा पढ़िए, दो तिया छः। तो जब आप ऋण दो का ऋण तीन से गुणा करेंगे तो आपको क्या प्राप्त होगा? धन छः। इसके बाद सेकंड नंबर क्वेश्चन देखिए, ऋण दस गुणित ऋण ओ सॉरी धन पंद्रह, ऋण दस का किसमें गुणा करना है आपको? धन पंद्रह में। तो पहले चिन्हों का गुणा कर लेते हैं, दस के साथ ऋण का चिन्ह और पंद्रह के साथ धन का, धन का ऋण में गुणा किए तो क्या हो जाएगा? ऋण। अब गुणा कर दीजिए, पंद्रह शून्यम शून्य, पंद्रह एकम पंद्रह, तो ऋण दस का धन पंद्रह में गुणा करेंगे तो कितना आएगा? ऋण एक सौ पचास। तो इस प्रकार से आपका प्रश्न नंबर दो कंप्लीट होता है। इसके बाद प्रश्न नंबर तीन, अब इसे आप स्वयं हल करने की कोशिश कीजिए। धन सात गुणित ऋण चार। अब हम धन सात का धन का ऋण में गुणा करेंगे तो क्या आ जाएगा? अभी बताए थे आपको कि असमान चिन्हों का जब गुणा होता है तो चिन्ह कौन सा आता है बताइए? ऋण का चिन्ह आता है। तो आप धन का ऋण में गुणा किए तो क्या हो गया यहाँ पे? ऋण। अब सात का चार में गुणा करेंगे, सात का चार बार पहाड़ा पढ़िए, पढ़िए सात का चार बार पहाड़ा या सात का चार में गुणा कीजिए, क्या आएगा बताइए इसमें? सात एकम सात, सात दूनी चौदह, सात त्रिक इक्कीस, सात चौके अट्ठाईस। तो सात का चार में गुणा करेंगे तो कितना आएगा? ऋण अट्ठाईस। सात का चार में गुणा करने पे आएगा क्या? सात का ऋण चार में गुणा करने पे, सात का ऋण चार में गुणा करेंगे तो ऋण अट्ठाईस आएगा। इस प्रकार प्रश्न नंबर दो के तीनों प्रश्न यहाँ पे आपके कंप्लीट होते हैं। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर तीन। प्रश्न नंबर तीन क्या कह रहा है? संख्या रेखा के माध्यम से प्रश्नों को हल कर कीजिए। अब संख्या रेखा के माध्यम से हमें इन प्रश्नों को हल करना है। तो हम, हम संख्या रेखा पे आप किसी सेंटर पॉइंट पे आप जीरो ले लीजिए या ऐसी संख्या ले के यहाँ पे छः धनात्मक मान इधर छः चल जाए तो हम यहाँ पे ले लेते हैं हमने जीरो यहाँ ली तो one two three four five six भी आ जाता है, one two three four minus four भी आ जाएगा। तो और फिर संख्या दर्शा दीजिए आप, या यहाँ से आप गिनना चालू कर दीजिए। क्या कह रहा है, ऋण चार में से, तो हम पहले यहाँ से शून्य से स्टार्ट होंगे, किधर बाई ओर चलेंगे, तो ये ऋण एक पे आ गए। ये किस पे आए हम, ये ऋण एक हो गया। कहाँ तक जाएंगे, ऋण चार तक। फिर ये क्या आ गया आपका, ऋण दो, ये क्या आ गया आपका, ऋण दो। फिर यहीं से आगे बढ़े तो ये कितना हो गया आपका, ऋण तीन, ऋण तीन हो गया ये। फिर यहीं से आगे बढ़ गए, कहाँ तक चलेंगे हम, ऋण चार तक। ये कहाँ से चालू हुए, शून्य से बाई ओर चले, ऋण चार तक आ गए, हमने ऋण चार तक आ गए। अब ऋण चार में क्या करना है, धन छः को जोड़ना है। तो आपको जोड़ना है, घटाना है तो बाई ओर चल रहे थे, ऋणात्मक मान किधर होते हैं, बाई ओर, लेकिन धनात्मक मान किधर होते हैं, दाई ओर। तो अब ऋण चार से हम दाई ओर चल लेते हैं। अब यहीं से चलना चालू करेंगे, ऋण चार से ये एक हो गया, छः, छः बार चलेंगे, दो तीन चार पाँच और ये छः, छः यहाँ तक गिन लिया हमने। अब यहाँ पे शून्य के बाद क्या आता है, एक, ये दो होता है, फिर आगे बढ़ सकते हैं यहाँ तीन चार पाँच छः सात। जब हम इससे ऋण चार से किधर चले, धन छः की ओर चले, तो कहाँ पे आके रुक गए, धन दो पे। काउंट करते आए, देखिए ये क्या आ गया आपका, ये यहाँ से काउंट करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः। तो जब हम ऋण चार में धन छः को घटाएंगे तो हमें क्या प्राप्त होगा, धन दो प्राप्त होगा। आप मौखिक घटा के देख लीजिए, छः में से चार घटाए दो, और बड़ी संख्या के साथ क्या है, धन का चिन्ह, इसलिए धन दो आ जाएगा। तो ये आपका आंसर क्या हो जाएगा, ये धन दो आ जाएगा। इसी प्रकार अब ऋण छः और ऋण तीन, यहाँ ऋणात्मक मान है तो जीरो को आप थोड़ा सा इधर ले लीजिए, यहाँ पे जीरो ली, धनात्मक मान नहीं है तो। अब क्या कर रहा है, ऋण छः चलिए तो बाई और शून्य के किधर बाई ओर चलेंगे, ऋण एक, ऋण दो, ऋण दो, ऋण तीन। आप चाहो तो मान लिख सकते हैं, पहले लिख के रख लीजिए। ये ऋण एक हो गया, ऋण दो, ऋण तीन, यहाँ पे ऋण तीन आ गया आपका, ये ये क्या हो गया, ऋण चार। इस प्रकार से आप मान पूरे लिख सकते हो। तो हम पहले ऋण छः चलते हैं शून्य से, ऋण एक, ऋण दो, ऋण तीन, ये ऋण चार, ऋण पाँच, ऋण छः, ऋण छः हो गया। उसमें कितना करना है, ऋण तीन, तो फिर ऋण तीन आ जाएगा, ऋण सात, ऋण आठ, ऋण नौ, तीन बार आ गए यहाँ पे। जब हम ऋण छः में ऋण तीन समान चिन्ह जुड़ जाएगा ये, तो किस पे आ जाएगा, ऋण नौ। तो ये आपकी संख्या रेखा हम बता दी, ये क्या आ गया आपका मान ऋण नौ। ऋण छः में संख्या रेखा को जोड़ना कैसे आपको बताए, और ऋण छः में ऋण तीन को जोड़े तो कितना हो गया, ऋण नौ। इसी प्रकार धन दस में से पाँच को घटाना है तो हम धन दस कहाँ पे ले लेते हैं, इधर लास्ट में शून्य लेंगे, क्योंकि इधर दस जाएगा। तो ये एक हो गया, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ये सात हो गया, ये आठ, नौ, दस। आप और हटा के ले सकते थे। अब देखिए धन दस तो शून्य के दाईं ओर जाएंगे, ये एक, फिर ये एक हो गया, ये दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, ये दस तक आ गए। धन दस में आगे बढ़ गए, उसमें से कितना कम करना है, ऋण पाँच। तो अब दस से हम ऋण वाली संख्या है तो किधर चलेंगे, बाई ओर। अब कम होते चलते हैं इससे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये पाँच आ गया। जब हम दस में से ऋण पाँच कम किए तो कितना आ गया, धन पाँच। तो ये हमारा आंसर कौन सा होगा, ये वाला आंसर हो जाएगा धन पाँच वाला। तो इस प्रकार से आप संख्या रेखा पर इसे दर्शा सकते हैं। यहाँ पर संख्या रेखा के माध्यम से जो प्रश्न हल करने के लिए कहा था, प्रश्न नंबर एक, दो और तीन ये कंप्लीट होते हैं। और संख्या रेखा हम कैसे जोड़ना है, कैसे घटाना है, ये आपको हमने बताया। इस प्रकार से यहाँ पे आपका जो पूर्णांक का अधिगम परीक्षण है वह कंप्लीट होता है और पूर्णांक के सभी कार्यपत्रक इस वीडियो के माध्यम से कंप्लीट होते हैं। यदि आपको हमारे द्वारा जो अधिगम परीक्षण पूर्णांक का बताया गया ये अच्छा लगा हो तो आप हमारे channel ideal Dev classes subscribe कीजिए, लाइक कीजिए एवं अन्य ग्रुप में शेयर जरूर कीजिए।